असलाम अलेकुम नाजरीन, Happy Geo TV से मैं हूँ आपकी होस्ट अलिश्या असलाम आज की प्रोग्रेम में हमारी मेहमान है डॉक्टर अलीदा इक्बाल जी नो ने CSS 2020 के एक्जाम में 8th position हासल की है और हम इंसे जानते हैं कि इनकी सारी जर्णी कैसी थी असलाम लेकुम अब बताएं के आपका बेग्रांड कैसा था पीछा देखें मैंने अपनी जो इनिश्या एजुकेशन थी वह मैंने कॉनमेंट से हासल की थी उसके बाद मेत्रिकुलेशन का एक्जाम जो है मैंने दीपेस मॉडल टाउन लाहूर से दिया अलहमदलिला आइस कियोड़ा डेस्टिंशन और गॉल्ड मेडल थी अजो इनकी अपनी प्रणी तो इसके बाद गॉल्ड मेडल लेने का मुखा मिला उसके बाद जो इस वकत हमारी सबसे बहतरी इंवरस्टी मानी जाती है मेरे पेरेंट्स की दुआइं थी और मेरी कुछ महनत थी मुझे उसमें भी एडमिशन मिला फिर मैंने किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवरस्टी से अपना Mbps पास किया हाउस जॉब की और इस वकत मैं ना सब्सक्राफ ये के पाथालोजी में ट्वेनिंग कर रही थी बि मैं हमेशा से अपने सुराउंडिंग में ये बात सुनती रही हूँ सियसस के नाम से मैं फिमिलियर थी लेकिन बहुत क्लियर कट आइडिया जेन में नहीं था मेरे मैंने Mbps करने के बाद कुछ हालाद ने और कुछ मेरे पेनिंट्स ने बहुत जादा मोटिवेट किया तो जरा कम थे और मोटिवेट करने बाले बहुत जादा थे पेरेंट्स की स्पोर्ट कितनी ही मैं समझती हूँ और यह तमाम देखने वालों को भी में और के मेरे लिए द्धी सपोर्ट बहुत जादा इंपर्टन थी मेरा मेरा क्याल है कि मैं अआपिने सक्ríक्स का ज्यादा Karad अपने पेरिंट्स को खास को देना चाहूंगी अच्छा वालिद साथ ने ऐसा कि किया कि खास दोर्टे आप वालिद साथ को देना चाहरी है देखें एक तो मॉटिवेशन वाली बात है कि वो हमेशा से जो उनका मेरे उपर फेट था मुझे याद है कि जब मेरा FAC का रिजल्ट आना था उस वक्त भी वो कहते थे कि मैं तुम्हारे लिए टॉप की दॉप कर रहा हूँ और मेरा उनसे कहना था कि देखें अच्छे नंबर आ गए और टॉप ना हुआ तो फिर एक मायूसी सी होगी तो आप बस दॉआ मांगें वो कहते थे नहीं जी आप टॉप करेंगी इसी तरह CSS का उनको बहुत यकीन था तो जब आपके ऐसे लोग हों जो यह यकीन दिलाएं कि आप पर ये सलाहियत मुझूद है तो दर हकीकत वो सलाहियत मुझूद हो जाती तो मेरा तमाम देखनेवालों से भी यही गुजारिश है पेरेंट्स से भी के वह एक दूसरे को पर इतमाद करें इसके साथ साथ जो मेरी ट्रेनिंग है उसमें भी मेरे पेरेंट्स का रो रहा है CSS की तेयारी के दुराना को कितना पढ़ना पड़ाएं कि मैच बना हुए रहा कि CSS जैसे बहुत ही कोई हैवी किसम की स्टडीज हैं इसका जवाब मैं दो तरह से देना चाहूंगी एक हमारे पास वो स्टूडेंट हैं जिनका बिल्कुल पीछे बैगरांड नहीं होता जादा तर जैसे जो इंजिनियर्स हैं डॉक्टर्स हैं उनका ये ख्याल होता है वो जादा तर अपनी उसी स्टडीज में फोकस किये होते हैं जादा जनर नालिजिया अखबार पढ़ने की हम कह सकते हैं कि हर एक वादर नहीं होती तो ऐसे जो हैं लोग बिलकुल वो भी कर सकते हैं और बहुत ही अच्छे रिजर्फ दे सकते हैं बहुत थोड़े टाइम में कर सकते हैं लेकिन उनको फिर अपने पढ़ने का दुरानिया थोड़ा सा ज्यादा करना पढ़ते हैं मेरे केस में ये था अगर मैं अपनी बात करूँ तो मुझे हमेशा से आदत थी अखबार पढ़ने की जैसे मैंने पहले जिकर किया कि ये थोड़ी सी घर की ट्रेनिंग थी वालत साब कुछ होग था उनके साथ पढ़ते थे बैटके तो अखबार पढ़ने की आदत थी मुझे थोड़ा सा मैं अलहमदलिल्ला डिबेट्स में रही हूँ उसकी बज़ा से करांड अफेर्स का नालज़ मेरा था तो मुझे थोड़ी सी नोहाओ चीज़ों की थी तो पढ़ना जरूर पढ़ता है आपको मेहनत करनी पढ़ती है और जो इमतहनात रिटन एग्जामिनेशन के आफ़ी के 15 दिन थे उस पे मैंने 10-12 घंटे भी पढ़ा 13-14 भी किसी दिन टाच किया तो वो यह है कि आपस पूरी मिहनत लगाएं और अपने हिसाब से मैनेज करें कि आपकी परसनालिटी को आपके सरकमस्टैंस को क्या चीज स अगर मैं कर सकती हूँ तो मेरा मानना है कि आप में से आपको कर सकते हैं इसके लिए जरूरी है कि जो मैंने किया था आप पहुर आकल मादलत नगाने पड़ते हैं। तो इस तरह से आपने प्रॉारिट iZ करना है कि इस वक्त इन थो महीनों में इन चार महीनों में उस्यादा है। और इस दुटित जाज़ जुक्त एस तरह से है कि आप जाख जल्दी कर सकें उस दुरान में इखुछ टाइम मिलते हैं तो एक तो ऊणने करें। रास्ते में आते जाते हैं वाज़ुकार टाइम मिल सकता है उसको भी ले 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 उसको भी जाया ना करें नीन थोड़ी सी काम कर लें इस तरह की चीजों से फिर आप जॉब के साथ मैनेज करते हैं कुछ स्टूडेंट्स करना चाहते हैं लेकिन उन्हें अवेरनेस नहीं है यू कह लें कि उनके पिरेंट्स को अवेरनेस नहीं है तो उनको आप क्या मैसिज देंगी देखें सीएस का लफ यू हमारी इस सुसाइटी में सुना के सबने हुआ है बेशब वो हम किसी घरीब बैगराउंट को ले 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 यह अफ़रीड़ी और कि सूशल रियालिट्स है और हर पिरेंट्स की कोशिश होती है कि उनका बचा उपर से उपर तक जाए और किसी अच् यह प सांप हमारे पस पर नुंधा सी अपर आपको लगे हमारे तूल है इसमिंहया आरह पोलकित storage मंचा क्रपते हैं वह इंटरनेट बहुत इंपोर्टन था और दूसरी बात ये कि अपने अंदर यह स्किल्स पैदा करें कि एक वक्त में काम करने के श्किल्स पैदा करें इस तरह की चीज़ें अपनी परस्टनालिटी में ज्यादा डैनेमिक परस्टनालिटी लेके आएं तो वो इन्शाला आप भी करेंगे और जो चाहेगा वो कर सकेगा इन्शाला तरह क्या बात ठीक है कि जो एलीट क्लास थे ही स्टूड़ेंटस है यह तो पीजरूर्ट के हैं आगे जासकतें कि एक गड़ीद का जो बच्चा है वो ने कि श्यूष कर सकता दिए क्ट साल हुए निचे अ मैं इस्से अपरेटिक बैक्राउंड नहीं है, हम एक मिडल क्लास फैमली हैं और अला को शुकर है, एक अच्छी गाइडेंस मुझे हासल रही है, मैं अच्छे गारों में पढ़ती रही हूं, इससे इंकार नहीं है, लेकिन कोई एलीट या बिरोक्रेसी वाला सिस्टम नहीं था मेरे और इसके इलावा मैंने ऐसे स्टूडेंट्स को देखा है, माशाला जो बिलकुल भी इंगलिश उनको इतनी अच्छी नहीं आती है, देखें मारी कौमी जुबान उर्दू है, और हम उसे इंडोर्स करते हैं, और हमें इस बात पे भी फखर है, लेकिन आपको एक मीडियम इस एक्जाम के लिए एक मीडियम भी चाहिए, इसमें हमने पंजाबी भी, मेरा सब्जेक्ट था पंजाबी, हम पंजाबी हैं भी, तो मैंने उसको रखा था ऐस अन ऑप्शनल, तो हर जुबान को हम इंडोर्स करते हैं, तो मेरा मानने है कि आप किसी भी बैग्राउंड से अगर आप में लगन है, अगर आप मेहनत करना जानते हैं, तो इन्शालला काम्याबी आपके कदम चुमेगी, और यह कोई ऐसी बात नहीं है कि सिर्फ बिरोक्रेसी से ही लोग आगे बिरोक्रेट बनते हैं, हर कोई बन सकते, अच्छा, अब आप इस फेल्ल में आ गई हैं, कि महनत के साथ काम करें, लगन के साथ काम करें, और जो मुझूदा सिस्टम है, उसको इंप्रॉब्मेट करें, उसके साथ साथ फिर हम इंशालला जैसे इस वकट दुनिया डिजिटलाइजिशन की तरफ जा रही है, तो मेरे खाल में पाकिस्तान की अवाम को इससे बहुत फाइदा हो सकते हैं, अगर आफ श्रकारी दारों में यह चीज़ ज्यादा कर लें, सरकारी दफ्रों के छक्र काम से काम हो सकते हैं, तो मेरे अभी तक चुह हैं यह प्लैन से, इन्शाला. मैं आपकी होविस के बारे में जाना चाहूँगी कि आपकी होविस क्या-क्या थी? अलीशा मैं मेशा से अगर बश्पन से बात करूँ तो एक तो स्पोर्ट के अंदर थोड़ा सा एक्टिविक्टी पार्टिस्पेट भां करते रहे और इसके लावा पेंटिंग का बहुत चोक था मुझे अच्छा तो एक चोक है जो अभी तक परसेस्ट कर रहा है अभी कभी कभी तबाजमाई करती हूँ मैं किसी ना किसी पेंट के साथ हुआ हमागी कुछ पेंटिंग्स दिखा सकते हैं जी जरूर मैं दिखाऊंगी इसके अभी का बहुत चोक रहा है और डिबेट्स में ने जो है वरी उनिवर्स्टी में भी बहुत पाटिस्पेशन की है तो बेसिकली तो मैं ही कौंगी कि क्रियेटिव आर्ट्स और डिबेटिंग उसमें इसादा इंट्रस रहा है इतनी सारी शीर्स यहाँ पर पढ़ी होई है अच्छा आपके पेरेंट्स भी हुष होते होंगे यह आपके प्राइजिज जैसे ही आप विन करके लेकर आती होगी सीएसे तो बहुत बड़ा उनके लिए सर्प्राइज था तो आप बताएं क्या हालात से तब घर में कैसा लगा जब आपने उनको यह नियूस सुनाई है बिला शुबा पेरेंट्स की खुशी तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टन्ट होती है और मेरा मानना है कि आपकी किसी भी खुशी में पेरेंट्स की खुशी उस खुशी को चार चांद लगाती है तो जब मेरा सीएसे का रिजल्ट आया सबसे पहले तो हमें ग्रूप पता ल तो सबसे पहले मुझे पुशीशन नहीं पता थी मुझे पता लग गया कि मुझे अपना ग्रूप मर्जी का मिलना है तो पेरेंट्स बहुत खुश थे बहुत ज्यादा खुश थे उसके बाद पुशीशन पता लगी कि अलहमदलिल्ला टॉप 10 में आठ्वी पुशीशन है तो उसके बाद तो पेरेंट्स शदीर पुशते हैं मुझे लगा कि बस मेरी आज मिहनद जो है वो इस लबहे दें वसूल करवादी है तो अब आगे आप इससे बड़ी कौन से खुशी पेरेंट्स को देना चाहती हैं पेरेंट्स के लिए पाकिस्तान के लिए क्या गरना कि जिससे और पेरेंट्स का सर्फवकर से खुलत हो जाएं तेखें मेरी दौा है अपने लिए भी जो और मैं चाहूंगी कि तमाम लोग भी इस दौा में शामिल भी हों कि हम सब लोग जहां जहां जिस भी पोजीशन पे हैं जिस भी ओहदे पे हैं छोटा है बड़ा है जिस ना सिरफ हमारी पूरी कौम बलके वालदायन के लिए भी फखर का मकाम होगा कि हम अगर छोटा सा हिसा भी डालते हैं तो वो हिसा तमाम लोगों का इंपोर्टेंट है हमें ये बात जाननी चाहिए जिनाजीन अमीद करती हूँ आपको मेरा आज का प्रोग्रेम बहुत अच इशा स्लम को दीजिए इजाज़त अलाहाफिस